एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। आज की वीडियो में हम बात करते हैं सबसे पहले Bajaj Finance की, साथ में बात करेंगे वरुण बेवरेज लिमिटेड की और एक ऐसी कंपनी की भी बात करेंगे जिसने यहाँ पे टू is to three का Bonus अनाउंस कर दिया है। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू कर लेता हूं और अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर कर ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि जितनी भी वीडियोज अपलोड हों आप लोगों तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो Bajaj Finance के अंदर आज की अगर मैं बात करूं तो ढाई परसेंट के आसपास का उछाल, एक सौ इकतालीस रुपए की बढ़त और छह हजार पिछहत्तर रुपए पे जाके स्टॉक ने अपनी क्लोजिंग दी है। क्वार्टर फोर के नतीजे आने बाकी हैं, लेकिन एक्सपेक्टेशंस जो हैं क्वार्टर फोर के नतीजों के रिगार्डिंग वो भी Bajaj Finance के, उसके बारे में तो मैं डिस्कस करूंगा ही कि कैसे कुछ नंबर्स आने की संभावनाएं Bajaj Finance की हमें आज के दिन में बनती हुई देखने को मिली और क्या कुछ रिपोर्ट Bajaj Finance के नंबर्स के रिगार्डिंग आ गई है। अगर आप इस कंपनी का पांच दिन का चार्ट देखेंगे तो ऑलमोस्ट तीन परसेंट के आसपास तक के रिटर्न्स हैं और अगर एक महीने की मैं बात करूं तो ऑलमोस्ट साढ़े आठ परसेंट से ऊपर के पॉजिटिव रिटर्न्स जो हैं Bajaj Finance ऑलरेडी दे चुका है। ऑलमोस्ट पचपन सौ रुपए की रेंज में स्टॉक था और आज सीधा स्टॉक सी जो है छह हजार रुपए की रेंज में देखने को मिल रहा है। Bajaj Finance और साथ में बजाज फिनसर्व, ये दोनों ही कमाल की कंपनियां हैं बजाज ग्रुप की और दोनों ही कंपनियों के रिटर्न्स जो हैं वो भी काफी शानदार अभी तक के हमें देखने को मिल जाते हैं। बात अगर छह महीने की मैं करूं तो ऑलमोस्ट तेरह परसेंट की करेक्शन अभी भी जो है स्टॉक में है, क्योंकि सात हजार रुपए के आसपास तक का हाई था उस टाइम पे और अगर इसका आप बावन वीक हाई देखेंगे तो सात हजार सात सौ अठहत्तर रुपए का बावन वीक हाई है और बावन सौ बीस रुपए का बावन वीक लो है। अब यहाँ पे जब ये स्टॉक बावन सौ के ऊपर था, ऑलमोस्ट पचपन सौ रुपए की रेंज में था, तो यहाँ पे एक बाइंग कॉल मैंने दी थी कि यहाँ पे जो है Bajaj Finance को बाई किया जा सकता है, यहाँ से एक ऊपरी स्तर पे स्टॉक जाएगा, क्योंकि ऑलमोस्ट ऊपरी स्तर से अगर देखें तो आठ हजार रुपए के लेवल से अगर करेक्शन देखूं तो मैं पच्चीस से तीस परसेंट की करेक्शन ऑलमोस्ट जो है स्टॉक में बनी हुई थी और एक बाइंग अपॉर्चुनिटी अच्छी खासी Bajaj Finance के अंदर निकली हुई थी। अब बात करें अगर एक साल के चार्ट की तो Bajaj Finance में ऑलमोस्ट सोलह परसेंट की करेक्शन अभी भी है और मैक्सिमम रिटर्न्स देखेंगे तो ऑलमोस्ट एक लाख पांच हजार पांच सौ बावन परसेंट के रिटर्न्स ऑलमोस्ट जो है कंपनी ने बीस साल के सफर में इन्वेस्टर्स को बना के दे दिए। तो काफी कमाल के ऑलमोस्ट अगर बात करूं मैं एक रुपए को एक लाख रुपए जो है तेईस साल के अंदर स्टॉक ने जो है Bajaj Finance ने इन्वेस्टर्स को बना के दे भी दिया है। अगर रिपोर्ट की हम बात करें तो देखिए Bajaj Finance quarter four preview की अगर बात करें तो net profit likely to jump thirty two percent, margin assets quality in focus. तो यानी कि यहाँ पे प्रॉफिट जो है नेट प्रॉफिट वो यहाँ पे हमें थर्टी टू परसेंट तक जो है यहाँ पे इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल सकता है क्वार्टर फोर के अंदर। Consumer leading major Bajaj Finance is expected to post thirty two percent jump in net profit for the quarter ended March twenty twenty three और साथ में the average estimate of a poll of three brokerage puts the lenders consolidated net profit rupees बत्तीस सौ crore for the three months to March. Net interest income is likely to come to rupees six thousand three hundred one six crore. तो यानी कि कंपनी यहाँ पे काफी पॉजिटिव जो है हमें क्वार्टर फोर की अर्निंग्स के अंदर देखने को मिल सकती है। अगर प्रीव्यू की बात करें तो यहाँ पे काफी अच्छे नंबर्स जो हैं प्रीव्यू के अंदर Bajaj Finance के देखने को मिल रहे हैं। हालांकि एग्जैक्ट नंबर्स तो क्वार्टर फोर की अर्निंग्स के बाद ही पता लगेंगे कि कैसे कुछ नंबर्स Bajaj Finance ने अपने पेश किए हैं। बात अगर मैं दिसंबर क्वार्टर की बात करूं, यानी कि क्वार्टर थ्री के नंबर्स देखें तो रेवेन्यू जो था कंपनी का दस हजार सात सौ चौरासी करोड़ का था और फाइनेंसिंग प्रॉफिट ऑलमोस्ट चार हजार एक सौ उनतीस करोड़ के आसपास तक का देखने को मिला था, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे यहाँ पे लगातार इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला और चार हजार एक सौ उनतीस करोड़ के जाके ऑलमोस्ट क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स हमें देखने को मिली। और अगर मैं बात करूं प्रमोटर के स्टेक की तो यहाँ पे पचपन परसेंट जो है प्रमोटर का स्टेक एज it is है, एफआई का स्टेक डिक्रीज हुआ है क्वार्टर फोर में। म्यूचुअल फंड्स की हिस्सेदारी यहाँ पे बढ़ती हुई देखने को मिली है और पब्लिक की भी हिस्सेदारी हमें Bajaj Finance के अंदर इंक्रीज होती हुई देखने को मिल चुकी है। अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, फ्री कॉल्स के जरिए इजीली दो हज़ार से तीन हज़ार रुपए जनरेट करना चाहते हैं और साथ में ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जिसमें आपको डेली एक से दो डेमो कॉल मिलती है, जिससे आप अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। आज की परफॉर्मेंस भी आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके देख सकते हैं कि आज की जो मेरी डेमो कॉल थी उसने कितना अच्छा प्रॉफिट इन्वेस्टर्स को बना के दिया है। बात अगर मैं इन्फोसिस की करूं तो आज के दिन देखिए स्टॉक में सत्तर पैसे की बढ़त रही और बाईस सौ सत्ताईस, बारह सौ सत्ताईस रुपए पे जाके अपनी क्लोजिंग दी है, जहां ऊपरी स्तर की अगर मैं बात करूं तो बारह सौ पैंतीस रुपए तक का हाई जो है इन्फोसिस ने लगाया, लेकिन क्लोजिंग जो हुई है वो सिर्फ सत्तर पैसे के उछाल पे ही आज के दिन में देखने को मिल चुकी है। छह महीने के अंदर ऑलमोस्ट बीस परसेंट की करेक्शन है। बाइंग यहाँ पे थोड़ी बहुत की जा सकती है, करंट लेवल्स पे मौका है और ऐसे मौके आप लोगों को हाथ से नहीं छोड़ने चाहिए। जब स्टॉक में करेक्शन हो तभी अच्छे स्टॉक्स को बाई कर लेना चाहिए। अगर आप इस कंपनी का मैक्सिमम रिटर्न देखेंगे तो ऑलमोस्ट दस हजार चार सौ छियासी परसेंट के रिटर्न जो है इन्फोसिस ऑलरेडी इन्वेस्टर्स को बना के भी दे चुका है। अपडेट की बात करें तो देखिए FI bullish on two mid cap IT stocks but reduce bets on Infosys and TCS. तो यानी कि यहाँ पे इन्फोसिस के ऊपर जो है यहाँ पे बेट्स जो है वो यहाँ पे हमें डिक्रीज होती हुई देखने को मिल रही हैं। अगर डाटा जो देखें सामने आ रहा है तो यहाँ पे सभी IT companies का डाटा है और यहाँ पे किस कंपनी के अंदर बात करेंगे हम, इन्फोसिस की बात करेंगे तो इन्फोसिस के अंदर जो है क्वार्टर थ्री के अंदर जो एफआई का स्टेक था वो यहाँ पे 36.29% था, जो कि कम होकर यहाँ पे 35.09% हो चुका है। ऑलमोस्ट देखिए यहाँ पे कॉफरेज के अंदर इंक्रीज किया है, एचसीएल टेक के अंदर भी इंक्रीज किया है, लेकिन इन्फोसिस के अंदर यहाँ पे एफआई ने अपना स्टेक डिक्रीज कर लिया है। अब बात कर लेते हैं वीबीएल की, यानी कि वरुण बेवरेजेस लिमिटेड की, और आज के दिन स्टॉक में करेक्शन रही है। हालांकि दो मई जो है काफी अहम दिन जो है वरुण बेवरेजेस के लिए होने वाला है, क्योंकि क्वार्टर फोर की अर्निंग आने वाली है और साथ में स्प्लिट भी यहाँ पे हमें वरुण बेवरेजेस के अंदर मिलने वाला है। करंट लेवल्स पे खरीदारी को अवॉइड करें क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक अपने ऊपरी स्तर पे है, यानी कि बावन वीक हाई के आसपास जो है वरुण बेवरेजेस अभी हमें देखने को मिल रहा है।
बात अगर प्रमोटर स्टेक की करें क्वार्टर फोर के अंदर तो यहाँ पे प्रमोटर का स्टेक यहाँ पे एज इट इज है और यहाँ पे एफआई का स्टेक डिक्रीज हुआ है, डीआई का यानी कि म्यूचुअल फंड्स और पब्लिक ने यहाँ पे बुलिश रुख जो है वरुण बेवरेजेस के लिए अपना लिया है और यहाँ पे काफी अच्छा बेनिफिट जो है वरुण बेवरेजेस के निवेशकों को होने वाला है। दो मई के अंदर नंबर्स अच्छे आएंगे और साथ में यहाँ पे स्प्लिट भी कंपनी अनाउंस करने वाली है। अब बात करें अगर spray king agro equipment limited की, तो देखिए इसकी पांच साल की परफॉर्मेंस जो है उसमें पांच साल तो हुए नहीं, हालांकि कंपनी को ऑलमोस्ट चार साल का समय हुआ और चार साल के अंदर साढ़े पांच सौ परसेंट के ऊपर के रिटर्न जो है ये कंपनी ऑलरेडी इन्वेस्टर्स को बना के दे चुकी है। और यहाँ पे Bonus के रिगार्डिंग काफी बड़ा अपडेट आ चुका है, टू इज टू थ्री के रेशियो में यहाँ पे, यानी कि थ्री एग्जिस्टिंग शेयर्स के बदले आपको टू Bonus शेयर्स यहाँ पे ये कंपनी देने वाली है। आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा।